Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एजुकेटर। कैसे हैं आप सब लोग? I hope everybody is doing well. मैं भी बहुत बढ़िया हूं और बहुत मज़े में हूं। और इतनी अच्छी बात से चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी Writing Skills का फर्स्ट टॉपिक, जो कि है note making and summarizing. अगर आपने मेरा पिछला Video देखो, देखा होगा तो आपको पता चल गया होगा कि Writing Skills क्या होते हैं, क्योंकि हमने उसमें Writing Skills को इंट्रोड्यूस किया था, कितने मार्क्स का आता है Writing Skills class 11th and 12th के लिए, हमने सब कुछ उसमें डिस्कस किया था। और class 11th के लिए हमारा फर्स्ट टॉपिक जो Writing Skills में इंक्लूड होता है वो है note making and summarizing. So note making and summarizing आखिर होता क्या है? अगर आप नाम से ही देखें तो note making का मतलब ये होता है कि आप किसी चीज़ के नोट्स बना रहे हो। एंड आप अगर class 11th में नहीं है और 12th में है या कॉलेज में है या 9th में 10th में, आप किसी भी क्लास में हैं, note making आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हर स्टूडेंट को हर सब्जेक्ट में नोट्स बनाने ही पड़ते हैं अपनी पढ़ाई को ईजी करने के लिए। क्योंकि जो बुक्स में चैप्टर्स होते हैं बहुत बड़े-बड़े चैप्टर्स होते हैं, बहुत लेंथी चैप्टर्स होते हैं, और आप लोग उसको सिर्फ एक बार पढ़ते हैं और एक बार पढ़ के क्या करते हैं, उसके नोट्स बना देते हैं, यानी छोटे-छोटे पॉइंटर्स बना के रख देते हैं, सो that exam से एक दिन पहले या एग्जाम से दो दिन पहले जब आप उस चैप्टर को रिविजिट कर रहे हैं या रिवाइज कर रहे हैं तो आपको फिर से वो चैप्टर फुल रीड करने का टाइम नहीं मिलेगा। इंस्टेड आप क्या पढ़ेंगे, आपने जो नोट्स बना रखे हैं आप वो पढ़ेंगे, ताकि आप फटाफट ब्रश अप कर लें अपने पूरे चैप्टर को या अपने कोर्स को, और आपके दिमाग में सब कुछ फ्रेश वापस से रिवाइव हो जाए। सो, इसीलिए बनाए जाते हैं notes. And what do you mean by summarizing? Summarizing का मतलब यही होता है कि जब आपके पास एक पैसेज है या आपके पास एक बड़ा सा चैप्टर है और उसमें से आपने उसके नोट्स बना लिए, तो आप उन्हीं नोट्स की मदद से उन्हीं वर्ड्स को यूज करके आप छोटी सी एक समरी फ्रेम कर सकते हैं कुछ ही वर्ड्स में लिख के। So that is note making and summarizing, which goes basically hand in hand. Okay, why to do note making and summarizing? हम ये note making और समराइजिंग करते क्यों हैं? मैनेजेबल साइज, यानी कि एक बहुत बड़े से चैप्टर या एग्जाम में जो आपका पैसेज आया हुआ है उसको आपको मैनेजेबल साइज में कंसाइज करना है, यानी जितना बड़ा सा चैप्टर आप चैप्टर या आप जो पैसेज रीड कर रहे हो आप दोबारा दोबारा उसको रीड नहीं कर सकते। एग्जाम में भी हमारे पास लिमिटेड टाइम होता है, तो हम क्या करते हैं, जब एक बार वो पैसेज रीड करते हैं तो फटाफट अंडरलाइन करते जाते हैं और रफ में कहीं छोटे-छोटे नोट्स बना देते हैं, सो that हम जल्दी से बाद में उन, अ, नोट्स को रिविजिट करके जो नीचे क्वेश्चन एंड आंसर्स गिवन है उसको फिल कर पाएँ। ओके, तो आपको मैनेजेबल साइज में थोड़ा सा छोटा करने के लिए आप अपने नोट्स बनाते हैं। की पॉइंट्स आर रीडेबल, जो भी आप की पॉइंट्स बनाते हो वो रीडेबल होते हैं, यानी आप फटाफट उनको रीड कर लेते हो और अपने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करते हो। क्योंकि अगर फॉर एग्जांपल आपके पास एक क्वेश्चन आया है तो आप उस वो और उसका जो आंसर है उस क्वेश्चन का वो उस चैप्टर में कहीं बीच में मिल रहा है, आपको नहीं पता वो, वो आंसर आपको कहाँ मिलेगा, लेकिन जब आपने फर्स्ट टाइम रीड किया होगा तो आप फटाफट उसके की पॉइंट्स बना देते हो, नोट्स बना देते हो, जिसकी वजह से आंसर को, आंसर का, अ, अ, क्वेश्चन का आंसर लिखने में आपके लिए ईजी होता है।
For better understanding, obviously आप जब नोट्स बना रहे हो तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बेटर होती है, आपको चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आती हैं। क्यों? क्योंकि इतना बड़ा सा चैप्टर जो डिफिकल्ट पॉइंट्स, कुछ उसमें अनइम्पॉर्टेंट चीज़ें भी होती हैं जो शायद स्किप कर देनी चाहिए और आंसर्स में नहीं लिखने की ज़रूरत होती है। लेकिन जब आप नोट्स बनाते हो तो सिर्फ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें ही होती हैं सिर्फ उसी के नोट्स बनाते हो, तो आपके लिए क्या होता है, अंडरस्टैंडिंग समझने में आपके लिए ईजी हो जाता है। Quick revision during exam time, exactly जैसे मैंने आपको अभी अभी बताया कि जब आप एग्जाम के एक दिन पहले या दो दिन पहले अपने कोर्स को रिवाइज करते हो तो कितना सारा कोर्स होता है, कितने सारे चैप्टर्स होते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़नी रहती है। तो उस टाइम आपके लिए इजी नहीं होगा कि आप सारे चैप्टर्स शुरू से लेकर एंड तक रीड करो। तो आपके लिए क्या इजी होता है, आप उनके लिए नोट्स, आप उसके नोट्स बना लो, यानी कि छोटे छोटे की पॉइंट्स, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें आप लिख के रख लो, ताकि आपके लिए एग्जाम में फटाफट रिवीजन करने के लिए, क्विक रिवीजन करने के लिए आपको बहुत ईजी पड़ेगा, यानी आपके लिए बहुत आसानी होगी। इसी वजह से हम नोट्स और समरीज लिखते हैं ताकि हमको पूरा पूरा पढ़ना ना पड़े, बस जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें हम वो पढ़ लें और एग्जाम में हमारे लिए क्विक रिविजन हो जाए। Question note making and summarizing. अब जो आपका क्वेश्चन आएगा एग्जाम में note making और समराइजिंग का, वो कैसा आएगा? note making and summarizing का जो क्वेश्चन होता है उसमें आपको क्या करना रहता है, तो सबसे पहले आपको एक पैसेज दिया रहेगा एग्जाम में जो कि अराउंड 200 टू 250 वर्ड्स का होगा। आपको उस पूरे पैसेज को पढ़ना पड़ेगा और उसमें से क्या बनाने पड़ेंगे, नोट्स बनाने पड़ेंगे। और नोट्स भी बनते हैं प्रॉपर फॉर्मेट में, आप कहीं से भी कुछ भी नहीं लिख सकते। प्रॉपर नोट्स का एक फॉर्मेट होता है जो हम फर्दर अभी स्टडी करेंगे। उस फॉर्मेट में आप सिर्फ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें लिखते हो, कुछ एब्रीविएशंस यानी कुछ शॉर्ट फॉर्म्स भी लिखते हो, पूरी पूरी चीज लिखने की आपको जरूरत नहीं होती है। तो आप सबसे पहले जो पैसेज दिया है उसको रीड करके उसमें से नोट्स बनाएंगे। दूसरी चीज क्या करनी है आपको, कन्वर्ट इनटू अ समरी, यानी अब जो आपने नोट्स बनाए हैं उन्हीं नोट्स की मदद से थोड़े से वर्ड्स को यूज करके आप एक छोटी सी समरी लिख सकते हैं जो अराउंड 6 टू 7 8 लाइंस की होगी, दैट्स इट, उससे ज्यादा नहीं। अब marking scheme in note making and summarizing. Exam में आपका note making और समराइजिंग कितने मार्क्स का आता है और उन मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे है। तो note making टोटल आता है 5 मार्क्स का एग्जाम में, जिसमें से 1 मार्क जो होता है वो टाइटल के लिए होता है, यानी कि जो आप नोट्स बना रहे हैं जिस टॉपिक के, उसका एक टाइटल होता है, एक हेडिंग होती है और वो आपको टाइटल देना रहता है, तो उसके 1 मार्क होते हैं आपके एग्जाम में आउट ऑफ 5 मार्क्स। उसके बाद 1 मार्क होता है नंबरिंग एंड आइडेंटिंग के लिए। मैंने आपको जैसे कि बताया कि आपको जो नोट्स बनाने पड़ते हैं वो प्रॉपर फॉर्मेट में बनाने पड़ते हैं और फॉर्मेट में नंबरिंग होती है। फॉर एग्जाम्पल एक 1 हो गया, फिर 1.2, 1.3, 1.4, फिर नंबर 2, फिर 2.1 एंड सो ऑन। तो ये जो नंबरिंग है जिसमें सब हेडिंग्स आती हैं, सब सब हेडिंग्स आती हैं, इन सब के लिए भी मार्क्स है। अगर आपने नंबरिंग सही नहीं करी तो आपको ये 1 मार्क नहीं मिलेगा, और अगर आपने सही नंबरिंग करी है, सही एडिटिंग करी है अपने नोट्स की, तो आपको ये 1 मार्क भी मिल जाएगा। फिर 1 मार्क होता है की एंड ग्लॉसरी के लिए। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आपको अपने नोट्स में एब्रिविएशंस यानी शॉर्ट फॉर्म्स भी लिखने पड़ते हैं, फुल सेंटेंसेस लिखने की ज़रूरत नहीं होती नोट्स में। तो जो शॉर्ट फॉर्म्स आप लिख रहे हो ये उस, और आपको एंड में एक ऐसे की बनानी पड़ती है जिसमें यहाँ पे आपने शॉर्ट फॉर्म्स लिखे और उन शॉर्ट फॉर्म्स का फुल वर्ड क्या है वो आपको यहाँ लिखना है। तो प्रॉपर बॉक्स बना के, की बना के आपको एब्रिविएशंस यानी कि शॉर्ट फॉर्म्स भी लिखने पड़ते हैं जो आपने अपने नोट्स में मेंशन किए। और कंपलसरीली 4 एब्रीविएशंस तो आपको लिखने ही होते हैं, तब जाके आपको 1 मार्क ये पूरा मिलता है। और फिर आखिरी में जो आपने मेन अपने नोट्स बनाए हैं, जो पॉइंटर्स आपने लिखे हैं, उसके मिलते हैं 2 मार्क्स आपको। जब ये सब चीजें आप सही करते हैं तब आपको पूरे 5 मार्क्स मिलते हैं अपनी note making के लिए। अब आते हैं समराइजिंग। समराइजिंग होती है टोटल 3 मार्क्स की, जिसमें से 2 मार्क्स होते हैं कंटेंट के, यानी कि जो आपने पूरा मैटर लिखा है अपने कंटेंट में उसके पूरे आपको मिलेंगे 2 मार्क्स अगर आपने कंटेंट अच्छा लिखा है और उसमें कोई एरर नहीं है। फिर 1 मार्क जो होता है वो आपका होता है एक्सप्रेशन के लिए। अब एक्सप्रेशन का मतलब ये नहीं है कि मेरे फेशियल एक्सप्रेशंस, नो, एक्सप्रेशन का मतलब है करेक्ट ग्रामर एंड स्पेलिंग्स। जब आप सही ग्रामर, ग्रामर का यूज करके एक समरी लिखते हो और एक भी स्पेलिंग एरर, एक भी स्पेलिंग मिस्टेक नहीं होती आपकी, यानी कि आपके एक्सप्रेशंस के पूरे 1 मार्क आपको मिलेंगे। तो टोटल note making के 5 मार्क्स और समरी के 3 मार्क्स मिला के जो पूरा note making and summarizing का क्वेश्चन होता है वो आता है आपका 8 मार्क्स का। ओके, सो इस तरीके की आपकी मार्किंग स्कीम रहेगी। अगर आपने ये सारे पॉइंट्स फॉलो किए हैं अच्छे से तो आपको फुल मार्क्स मिल सकते हैं। Now let's start with the format of note making and summarizing. ये पूरा एक फॉर्मेट है जिसको आपको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा। सबसे पहले तो आपका आता है ऊपर टाइटल। जिस भी टॉपिक पे आप note making कर रहे हो उसका आपको एक टाइटल, एक हेडिंग देनी पड़ेगी। तो यहाँ पे आपका आता है टाइटल। फिर उसके बाद नंबर 1 लिखोगे आप, ये आपका मेन पॉइंट है। मेन पॉइंट से मतलब मेरा ये है कि यहाँ पे आपको कोई एक हेडिंग देनी पड़ेगी जिसके अंदर कुछ सब पॉइंट्स आएंगे। तो यहाँ पे आपका मेन पॉइंट आ गया। अब 1 के अंदर आते हैं कुछ सब पॉइंट्स, यानी इसके अंदर भी अगर कुछ पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं तो हम उसे कहते हैं सब पॉइंट्स, जैसे 1.1, 1.2, 1.3, लाइक दिस। अब उसके बाद आता है number 2, again this is a main point. अब यहाँ पे भी आपको कोई हेडिंग लिखनी पड़ेगी जो कि उस पैसेज के अंदर ही आती है। फॉर एग्जाम्पल बेनिफिट्स आपको लिखने किसी चीज के, for example benefits of fruits, तो आपने यहाँ पे हेडिंग दे दी बेनिफिट्स ऑफ फ्रूट्स, तो क्या-क्या बेनिफिट्स होते हैं वो आप 1.1, 1.2 और 1.3 में लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल उसी टॉपिक का जो सेकंड मेन हेडिंग है वो है, um, uh, disadvantages of eating citrus fruits for example, तो आप यहाँ पे लिख दोगे एंड फिर उसके अंदर 2.1, 2.2 एंड सो ऑन आपकी सब हेडिंग्स आती जाएंगी। उसी तरह से फिर यहाँ पे अगेन आपकी मेन पॉइंट आएगा नंबर 3, उसी पैसेज में से अगर आपको एक और कोई पॉइंट लेना है एज अ मेन पॉइंट तो आप यहाँ पर लिखेंगे और उसके अंदर अगर कोई पॉइंट्स इंक्लूड होते हैं तो वहाँ आप 3.1, 3.2 करके लिखेंगे। नाउ 3.1 आपने एज अ सब हेडिंग लिख दी, 3.2 भी आपने सब हेडिंग लिख दी। अब आपको सब हेडिंग के अंदर भी लग रहा है कि इसके अंदर भी कुछ और पॉइंट्स इंक्लूड होंगे, तो आप लिखेंगे सब सब हेडिंग्स, यानी जो 3.2 है अगर आपको लगता है कि इसके अंदर दो पॉइंट्स और ऐड होंगे तो आप लिखेंगे 3.2.1, 3.2.2 एंड अगेन उसके बाद फिर आपका स्टार्ट होगा 3.3, फिर से अगेन आप सब हेडिंग्स पे कंटिन्यू करना स्टार्ट हो जाएंगे। सो, ये जो आपका फॉर्मेट है जिसमें टाइटल आता है, कुछ मेन पॉइंट्स होते हैं, मेन पॉइंट्स के अंदर आते हैं सब पॉइंट्स, और सब पॉइंट्स के अगर अंदर भी कोई फर्दर बाइफर्केशंस होते हैं तो वो होते हैं आपके सब सब पॉइंट्स। नाउ इसके नीचे यानी पूरी नंबरिंग पूरे नोट्स के नीचे आपका आता है की टू एब्रीविएशंस। ये भी आप नीचे लिखेंगे, साइड में नहीं लिखेंगे। I was not having space तो मैंने इस की को यहाँ पे शिफ्ट करके रखा है, आपको इसके नीचे ही इसको कंटिन्यू करना पड़ेगा। अब आपको एक बॉक्स बनाना पड़ेगा जिसकी हेडिंग आपको देनी पड़ेगी की टू एब्रीविएशंस 1 2 3 4। इधर पे आपने जितने भी शॉर्ट फॉर्म्स लिखे हैं, यानी कि मैंने आपको पहले ही बताया था कि जब आप नोट्स लिखते हो तो आप छोटे-छोटे फ्रेजेस इंक्लूड करते हो, फुल सेंटेंसेस उसमें इंक्लूड नहीं होते हैं। तो हमको क्या करना रहता है, जो भी हमने की वर्ड्स या फिर शॉर्ट फॉर्म्स बोले तो एब्रीविएशंस जो हमने यूज किए हैं तो वो हम यहाँ पे लिखेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने बोल दिया वर्ड है इन्वेस्टमेंट, अब इन्वेस्टमेंट अगर मुझे लिखना है वर्ड अपने नोट्स में तो मैं फुल वर्ड इन्वेस्टमेंट का नहीं लिखूंगी, मैं इसको शॉर्ट में लिख दूंगी I N V T dot. तो ये एक एब्रीविएशन है जो मैंने यूज किया है अपने नोट्स में, तो वो मुझे मेंशन करना पड़ेगा ऐसे। मैं यहाँ पे लिख दूंगी I N V T dot. Her abbreviation के बाद आपको शॉर्ट फॉर्म के बाद डॉट जरूर लगाना है, और यहाँ पे मैं उसका फुल फॉर्म लिखूंगी कि उसका फुल फॉर्म क्या है, तो उसका फुल स्पेलिंग में लिख दूंगी इन्वेस्टमेंट। लाइक दिस आपको ऐसे टोटल फोर, एटलीस्ट 4 एब्रीविएशन तो आपको एग्जाम में लिखने ही है। एंड आप कोई भी कहीं से भी एब्रीविएशन कुछ भी शॉर्ट फॉर्म नहीं उठा सकते हैं। क्यों? क्योंकि आपको वही एब्रीविएशन यूज करने हैं जो पॉपुलरली यूज होते हैं एंड पॉपुलरली नोन है इंग्लिश लैंग्वेज में। तो जैसे कि इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट हम यूज कर सकते हैं। अगर और कोई वर्ड का मैं शॉर्ट फॉर्म यूज नहीं कर सकती अगर वो पॉपुलरली यूज नहीं होता है तो। सो नोन एब्रीविएशंस को ही आपको यूज करना है अपने नोट्स में। So this was all about the format of note making.
अब फॉर्मेट देखते हैं हम समरी का। समरी का फॉर्मेट बहुत ईजी एंड बहुत छोटा सा होता है। आपको कुछ नहीं करना, आपको एक हेडिंग लिखनी है, एक लाइन छोड़ेंगे आप। हेडिंग जो है आप वही सेम हेडिंग यूज कर सकते हैं जो आपने note making की टाइटल दिया है, तो एग्जैक्टली वही सेम हेडिंग भी आप समरी में भी दे सकते हैं, या हो सकता है तो आपका मन है तो आप कुछ डिफरेंट हेडिंग भी दे सकते हैं रिलेटेड टू द पैसेज। तो कुछ नहीं है, आपको हेडिंग देनी है, एक लाइन छोड़ेंगे, यहाँ से जो बॉडी, जो आपका मेन कंटेंट है, जो आपको मेन लिखना है अपनी समरी में, वो आपको यहाँ पे लिखना है। कितने वर्ड्स में? 50 टू 80 वर्ड्स में, दैट्स इट। ओके, और ये जो समरी आप लिखेंगे वो कैसे लिखेंगे? जो आपने note making बनाई थी उसकी मदद से उन्हीं वर्ड्स को यूज करके उनको वर्ड्स में आपको बस कन्वर्ट करना है और एक छोटी सी समरी लिखनी है 50 टू 80 वर्ड्स में। That was all about the format of note making and summary, यानी समराइजिंग। अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स तो रिमेंबर है। जब आप note making and summarizing करते हैं तो आपके अपने माइंड में कुछ पॉइंट्स को याद रखना पड़ेगा और फिर अपना क्वेश्चन अटेम्प्ट करना पड़ेगा। तो आपको जब आप note making कर रहे हैं तो सबसे पहली चीज आपको याद रखनी है एसेंशियल फ्रेजेस। मैंने आपको पहले ही बताया था कि फुल सेंटेंसेस नहीं लिखते हैं note making में, हम सिर्फ एसेंशियल फ्रेजेस यानी छोटे-छोटे वर्ड्स ही यूज करके एक नोट बनाते हैं जो हमारे लिए अंडरस्टैंडेबल है। वैसे नोट्स बनाने हैं जिसको एटलीस्ट एक दो वर्ड भी अगर आप लिख रहे हो तो उसको पढ़ के आपको समझ में आना चाहिए कि आपने क्या लिखा है और इसका क्या मतलब है। No use of helping verbs and prepositions, कोई भी helping verbs, prepositions, and, in, nor, ये सब आपको कुछ नहीं लिखना। आपको सिंपली ऐसे लिखना है कि बस आपको समझ में आ जाए एंड 2-3 वर्ड्स में आपका वो छोटा सा फ्रेज कंप्लीट हो जाए। Minimum words, no full sentences. Again वही चीज, आपको कम से कम वर्ड्स में अपने नोट्स बनाने, फुल सेंटेंसेस लिखने की जरूरत नहीं है, no full sentences. And last point is really important examples. अगर आपको एग्जाम्पल्स मेंशन कर रहे हो अपने नोट्स में पैसेज से निकाल के, तो वो सिर्फ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स ही होनी चाहिए। कोई भी अनइम्पॉर्टेंट चीज, कोई भी अनइम्पॉर्टेंट सेंटेंस, कोई भी अनइम्पॉर्टेंट बात आपको अपने नोट्स में मेंशन नहीं करनी है। सिर्फ अटमोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपको चीजें दी गई हैं पैसेज में और जो एग्जाम्पल्स दी गए हैं, सिर्फ उन्हें ही लिखना है। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, आप अपने मन से कुछ भी नोट्स में नहीं लिख सकते। जो भी कुछ आपको पैसेज गिवन है उसी में से ही आपको अपने नोट्स बनाने हैं। आप अपने मन गणन चीजें कुछ भी नहीं लिख सकते, ना कुछ भी इमेजिन करके एग्जाम्पल लिख सकते हो। एग्जाम्पल भी आपको वही लिखना है जो पैसेज में मेंशन्ड है। अब बात करते हैं एब्रीविएशंस की। अगर जो नोट्स में हम जो एब्रीविएशंस यानी कि जो शॉर्ट फॉर्म्स लिख रहे हैं उसका क्या मतलब है? एटलीस्ट 4 एब्रीविएशंस, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आपको एब्रीविएशंस लिखने हैं, तो जब आप नोट्स ऊपर लिख रहे हो तो 4 एब्रीविएशंस लिखने हैं, एंड अगेन की में भी उन चारों को आपको मेंशन करना है, उनका शॉर्ट फॉर्म और उनका फुल फॉर्म दोनों। नोट्स में सिर्फ शॉर्ट फॉर्म और की में शॉर्ट फॉर्म एंड, uh, वर्ड का फुल फॉर्म दोनों मेंशन करना है। जैसे कि कार्बोहाइड्रेट का एग्जाम, uh, कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट ये फुल वर्ड है, इसका एब्रीविएशन क्या है? कार्ब डॉट। तो कार्बोहाइड्रेट का जो शॉर्ट फॉर्म या एब्रीविएशन आप बोल सकते हैं वो है कार्ब, और कार्बोहाइड्रेट्स का एब्रीविएशन है carbs, C R B S full stop. तो ये जो शॉर्ट फॉर्म्स, ये जो एब्रीविएशंस हैं, ये पॉपुलरली नोन है एंड वर्ल्ड वाइड यूज किए जाते हैं। सिर्फ उन्हीं को आपको यूज करना है, हर किसी एब्रीविएशन को आप यूज नहीं कर सकते। Add a full stop after an abbreviation, जैसे कि मैंने आपको बताया था हर एब्रीविएशन के बाद इस तरीके से फुल स्टॉप आता है। Use common and easily identifiable abbreviations जो कि पॉपुलरली यूज होते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज में नोन है जो एब्रीविएशंस, आपको वही यूज करने हैं। आप कहीं से भी कुछ भी किसी भी वर्ड का शॉर्ट फॉर्म बना के नहीं लिख सकते। एब्रीविएशंस इन नोट्स, अब आपको एब्रीविएशंस कैसे बनाने हैं? Prepare a key to abbreviations, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो पूरा फॉर्मेट है उसको ऐसे नीचे से फॉर्मेट के बाद नीचे से एक बॉक्स बनाएंगे एंड यहाँ पे उसके शॉर्ट फॉर्म आएंगे और यहाँ पे फुल वर्ड लिखेंगे आप एंड में। तो आपको इस तरीके से की यानी ऐसे बॉक्स बना के लिखना है। इनक्लोज्ड विद इन अ बॉक्स, वही सेम चीज बॉक्स में ही आएगा पूरा आपका abbreviation. Presentation is of utmost importance. अब आपने पूरे नोट्स बना लिए हैं और कहीं से भी कुछ भी लिख दिया, नंबरिंग सही नहीं करी, अच्छे से सब हेडिंग्स नहीं लिखी आपने, और अगर पैसेज में आपको लगता है कि सब हेडिंग्स के अंदर भी कुछ पॉइंट्स आ रहे हैं, यानी कि सब सब हेडिंग्स इंक्लूड हो रही हैं, अगर आपने ये सब चीज़ों को सही नंबर्स के साथ आपने आ, सही नंबर्स के साथ आपने मेंशन नहीं करा है और लास्ट में बॉक्स में आपने की नहीं लिखी है, तो आपका प्रेजेंटेशन खराब होगा और आपके मार्क्स डिडक्ट हो सकते हैं। तो अगर सही प्रेजेंटेशन नहीं हुई है पूरे नोट्स की, तो यानी कि आपके मार्क्स कहीं ना कहीं डिडक्ट होने के चांसेस हैं। ओके, अब यहाँ पर हम एक एग्जाम्पल स्टार्ट करते हैं note Making का, यानी कि note making and summarizing के ऊपर एक मैं आपको क्वेश्चन यहाँ पे सॉल्व कराती हूँ। ये जो क्वेश्चन है ये सैम्पल क्वेश्चन पेपर जो cbse का है 2019-20 का, उसमें से मैंने लिया है, ये आया था क्वेश्चन। तो इस पैसेज को मैं आपको बताऊंगी क्या है इस पैसेज के बारे में एंड इस पैसेज की मदद से कैसे हम नोट्स बनाएंगे और कैसे उसकी समरी लिखेंगे, वो हम यहाँ डिस्कस करते हैं। So let's begin. Balancing the scales. Artificial intelligence AI is making a difference to how legal work is done, but it isn't the threat it is made out of to be. AI is making impressive prog- uh, uh, making impressive progress and shaking up things all over the world today. तो ये जो पैसेज स्टार्ट हो रहा है, इसको पढ़ के हमें ये समझ में आता है कि ये जो पैसेज है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर पैसेज है, जिसको उन्होंने short form as an artificial intelligence का जो एब्रीविएशन है इन्होंने यहाँ पे क्या दिया है, AI। अब AI जो एब्रीविएशन यूज हुआ है ये क्या है, ये एक नोन एब्रीविएशन है, यानी कि कॉमनली पॉपुलरली यूज होता है, तो वो हमने एज एन एब्रीविएशन यूज किया है। तो हमारा फर्स्ट एब्रीविएशन तो हमें मिल गया AI। अब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस क्या होता है वो मैं आपको एक बार बता देती हूँ। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस वो इंटेलिजेंस होती है जो ह्यूमंस यूज़ करते हैं। और क्यों यूज़ करते हैं? ताकि वो मशीन्स के थ्रू, कंप्यूटर्स के थ्रू कुछ ऐसे प्रोग्राम्स बना पाएँ, कुछ ऐसे सॉफ्टवेयर्स बना पाएँ जो इंसानों की मदद कर पाए। ओके, तो यहाँ पे, यहाँ पे इस चैप्टर में, यहाँ पे इस पैसेज में जो हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में पढ़ रहे हैं वो पढ़ रहे हैं लीगल फील्ड में, लीगल वर्क में, यानी कि कोर्ट्स में लॉयर्स को कैसे, अ, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का जो ये कॉन्सेप्ट है ये काम आता है, वो सब हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। तो वो बता रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है लीगल, उससे लीगल वर्क किया जाता है and it isn't the threat, यानी कि उससे कोई किसी को डर या कोई नुकसान नहीं है। आगे बढ़ते हैं पैसेज में। Let us understand what this means explicitly for the legal world. The ambit of AI includes recognizing human speech and objects, making decisions based on data and translating languages. तो हमें ये समझ में आ रहा है कि हमको AI यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस किस किस में काम आता है? Recognizing human speech and objects, making decisions based on data and translating languages. तो हमको इन तीन चीजों में क्या काम आता है? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। अब आप देख रहे होंगे कि मैं अंडरलाइन भी करते जा रही हूँ, that means जब मैं पैसेज रीड करूंगी तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो अंडरलाइन करती जाऊंगी मैं पेंसिल से, एंड जब नोट्स बनाने का टाइम आएगा, जब नोट्स बनाने की बारी आएगी तो इन्हीं पॉइंट्स को, इन्हीं अंडरलाइन वर्ड्स को मैं यूज करके उसके नोट्स बनाती जाऊंगी, तो मेरे लिए ईजी होगा। Tasks that can be defined as search and find type can be performed by AI. तो वो सारी चीज़ें जिसको ढूंढ के हम फाइंड करके हम अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं उसे हम कहते हैं AI. तो बेसिकली AI कंप्यूटर प्रोग्राम्स होते हैं जिनसे लीगल वर्क में हमको हेल्प मिलती है और हमारे प्रॉब्लम्स के सोल्यूशंस मिलते हैं। The assumption that advancements in technology and artificial intelligence will render any profession defunct is just that, an assumption and a false one. The only purpose this assumption serves is creating a mass panic and hostility towards embracing technology that is meant, meant to make our lives easier. तो हाँ, यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे कुछ बेनिफिट्स बताए जा रहे हैं हम लोगों को, किसके? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के, कि वो हमारी लाइफ को जो है इजी बनाने के लिए यूज होती है। ऑल्सो बता रहे हैं हमको कि क्या होता है, पर्पस क्या है, ताकि हम मास पैनिक ना क्रिएट कर पाए और hostility towards embracing technology use कर पाए। तो ये सब चीज़ें हमको बताई जा रही हैं कि यहाँ पे लाइफ इजी हो जा रही है जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करते हैं। डिफंक्ट का मीनिंग जब कोई चीज़ डिसफंक्शन हो रही हो, यानी अच्छे से काम नहीं कर रही हो, या कोई चीज़ काम करने में फेल हो गई हो, तो उसे हम डिफंक्ट कहते हैं। तो वो कह रहे हैं कि अगर कोई भी, अ, will render any profession, uh, defunction is that an assumption and a false one. तो बोल रहे हैं कि अगर ये अजम्पशन किया आपने, ये अज्यूम किया है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करके हम किसी भी प्रोफेशन में उस, उस चीज़ को डिसफंक्शन कर देंगे, यानी वो सही से काम नहीं करेगी, तो ये एक फॉल्स चीज़ है, ये गलत चीज़ है, बल्कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करके हम अच्छे से चीज़ों को और बेटर बना सकते हैं।
Introducing AI to this profession will primarily be for the purpose of automating mundane, tedious tasks that require negligible human intelligence. The kind of artificial intelligence that is employed by industries in the current scene, when extended to the law, will enable quicker services to a lower price. तो वो कह रहे हैं कि लॉ की फील्ड में, लॉयर्स की फील्ड में, लीगल फील्ड में जब हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करेंगे तो वो क्या होगा, वो हमारे लिए इनेबल क्या करेगी, क्विकर डिसीजंस। जल्दी से हम कोई भी क्विकली कोई भी डिसीजन कर सकते हैं और अपना काम क्विकली कंप्लीट कर सकते हैं। और मंडेन का मतलब क्या होता है, कोई भी बोरिंग चीज़ या चीज़ें जो बहुत स्लो चल रही हैं, तो जो चीज़ें स्लो चल रही हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अगर उस चीज़ में यूज़ होगी तो उसका वर्किंग फास्ट हो जाएगी एंड क्विकली हमारा काम खत्म हो जाएगा। AI is meant to automate a number of tasks that take up, uh, precious working hours of lawyers could be devoted to the tasks that require discerning, empathy and trust qualities that cannot be replicated by the, by even the most sophisticated form of AI. तो यहाँ पे कह रहे हैं कि AI जो है वो हर फील्ड ऑफ लॉ में यूज नहीं की जा सकती, सिर्फ उन्हीं जगह पर यूज की जा सकती है जहाँ पर लॉयर नहीं काम कर पा रहा है या लॉयर को वहाँ पे, अ, किसी चीज़ की हेल्प की ज़रूरत है, तो वहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद ले सकता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर लॉयर को कोर्ट जाना है और कोर्ट में जाके उसको अपना केस प्रेजेंट करना है लोगों के सामने और पूरा केस लड़ना है, तो यहाँ पे तो आर्टिफिशियल यानी कोई कंप्यूटर प्रोग्राम जाके नहीं कर सकता, यहाँ पे तो लॉयर को खुद जाना पड़ेगा। या अगर किसी अपने क्लाइंट के साथ बैठ के उनको पूरा डिस्कस करना है केस के बारे में, सारी केस की डिटेलिंग्स जाननी है और बातें करनी है अपने क्लाइंट से और पूरी उनसे इंफॉर्मेशन निकलवानी, तो यहाँ पे भी कोई कंप्यूटर प्रोग्राम काम नहीं आ पाएगा, यहाँ पे लॉयर को खुद जाना पड़ेगा। तो वो कह रहे हैं कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस उन्हीं फील्ड्स ऑफ लॉ में यूज किया जाए जहाँ पर लॉयर नहीं पहुँच पा रहा, यानी कि लॉयर जो चीजें कर सकता है और जहाँ पे लॉयर को अपने क्लाइंट से पर्सनल टच चाहिए वहीं पर ही, अ, वहाँ पर लॉयर काम करे, और जहाँ पे लॉयर काम नहीं कर पा रहा जिस फील्ड में, वहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज किया जाए। The legal profession is one of the oldest professions in the world, thriving over 1000 years. Trust, judgment and diligence are the pillars of this profession. The most important pillar is the relationship of trust between the lawyer and the clients, which can only be achieved through the human connection and interaction. तो यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जो लॉयर्स की फील्ड है, जो लॉ की फील्ड है, ये बहुत कम से कम 1000 साल पुरानी है हमारी दुनिया में, और बताया जा रहा है कि इसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है relationship between the lawyer and the client. जब तक लॉयर अपने क्लाइंट के साथ पर्सनल टच नहीं रखेगा, यानी एक एक चीज़ उनसे कम्युनिकेट नहीं करेगा, अच्छे से उनसे इंफॉर्मेशन सीख नहीं करेगा, तब तक वो केस को अच्छे से नहीं जान पाएगा। तो इस प्रोफेशन में जो क्लाइंट और जो लॉयर का जो रिलेशनशिप है, जो कि ह्यूमन कनेक्शन और इंटरेक्शन से बनता है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम नहीं कर सकता, यहाँ पे खुद लॉयर को ही काम करना पड़ेगा।
While artificial intelligence can be useful in scanning and organizing documents pertaining to a case, तो artificial intelligence, intelligence कहाँ पे काम आता है? जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स को स्कैन करते हो, उनको ऑर्गेनाइज करके नंबरिंग वगैरह सही करना, यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम आएगा। It can not perform higher level task such as sharp decision making. जो हायर लेवल टास्क होते हैं जैसे डिसीजन ले, मेकिंग लेना, यानी केस में जो आप डिसीजन ले रहे हो वो सब यहाँ पर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं कर सकता, वो खुद लॉयर को ही करना पड़ेगा। Relationship building with valuable clients, जब आप एक अपने क्लाइंट से रिलेशनशिप बिल्ड करते हो तो वो भी यहाँ पे लॉयर को करना पड़ेगा, यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम नहीं आ सकता। And writing legal briefs, advising clients and appearing in the court, तो ये सारी वो चीज़ें हैं, यानी कि जो भी आप कोर्ट में जब जाना पड़ता है एक लॉयर को केस को लड़ने के लिए, कोई डिसीजन बनाना पड़ता है, कोई चीज़ लिखनी पड़ती है, या जो क्लाइंट से उनका इंटरेक्शन है, ये सब लॉयर को ही करना पड़ेगा, यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम नहीं आएगा। तो बेसिकली यहाँ पे वो सारे पॉइंट्स हमने अंडरलाइन किए हुए हैं जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं कर सकता। These are over and above the realm of computerization, computerization. तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस मतलब क्या, जो चीज़ें कंप्यूटर प्रोग्राम्स की मदद से की जाती है। तो ये जो हमने सब चीज़ें अभी मेंशन की हैं ये कंप्यूटर की मदद से नहीं हो सकती, यानी कि लॉयर को कोर्ट जाना ही पड़ेगा, क्लाइंट से इंटरेक्शन करना ही पड़ेगा, अपने कुछ डिसीजंस दिमाग लगा के लेने ही पड़ेंगे जो कंप्यूटराइजेशन से बहुत ऊपर है, वो खुद लॉयर ही करेगा। The smooth proceeding of a case is not possible without sound legal research. While presenting cases, lawyers need to assimilate information to in the form of legal research by referring a number of relevant cases to find those that will favor their client's motion. तो यहाँ पे क्या समझाया जा रहा है, यहाँ समझाया जा रहा है कि अगर आपको किसी केस का स्मूथ प्रोसीडिंग करना है तो वो लीगल रिसर्च के बिना पॉसिबल नहीं, और ये रिसर्च कौन करेगा, ये रिसर्च लॉयर्स करेंगे। और ये बोला जा रहा है कि अगर आपको केस प्रेजेंट करना है कहाँ पे, कोर्ट में, तो ये भी लॉयर को ही करना पड़ेगा, और इन्फॉर्मेशन भी लीगल, अ, इन्फॉर्मेशन जो भी है वो भी लॉयर को ही करना पड़ेगा, वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के द्वारा नहीं हो सकता। और जितने भी रेलेवेंट केसेस हैं, यानी एक पर्टिकुलर केस को पढ़ने के लिए और उसको सॉल्व करने के लिए कुछ दूसरे मिलते जुलते रेलेवेंट केसेस स्टडी करने पड़ते हैं, तो वो दूसरे केसेस को स्टडी भी एक लॉयर ही करता है, उसमें कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम नहीं आता है। Lawyers are even required thoroughly know the opposing stand and supporting legal arguments they can expect to prepare a watertight defense strategy. तो अपने सामने जो अपोजिट पार्टी खड़ी है जिससे लॉयर केस लड़ रहा है, उनसे कैसे क्रॉस क्वेश्चन करना है, उनकी क्या मानसिकता है, यानी उनकी क्या व्यूज है, उसको, उसको समझना, और जो आपको लीगल आर्ग्यूमेंट्स करने पड़ते हैं कोर्ट में खड़े होके, ये सब एक लॉयर ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता। कोई कंप्यूटर प्रोग्राम इसमें आके आपकी हेल्प नहीं कर सकता।
AI software that operates in natural language enables electronic discovery of information relevant to a case, contract reviews and automation generation of a legal document. तो अब एआई क्या कर सकता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस कहाँ कहाँ काम आ सकता है लीगल फील्ड में, वो पढ़ रहे हैं हम। तो ये वो सॉफ्टवेयर है जो नेचुरल लैंग्वेजेस पे वर्क करता है, कुछ इलेक्ट्रॉनिक डिस्कवरी है इंफॉर्मेशन जो रेलेवेंट है केस से रिलेटेड उस पर काम कर सकता है। कॉन्ट्रैक्ट रिव्यूज यानी कॉन्ट्रैक्ट जो पूरा बनाया गया उसको रिव्यू कर सकता है पूरा। Automation generation of legal documents, कुछ लीगल डॉक्यूमेंट्स जनरेट कर सकता है। तो ये वो सारी चीजें जो एआई कर सकता है। इससे पहले हमने वो सारी चीजें पढ़ी थी जो एआई नहीं कर सकता। AI utilizes big data analytics which enables visualization of case data. It also allows for creation of a map of these which were cited in previous cases and their resulting verdicts as per the websites towards data science. तो ये सारी चीजें हैं जो एआई कर सकता है basically. The probability of a positive outcome of a case can be predicted by leveraging predictive analytics with machine learning. This is advantageous to firms as they can determine the return on investment in litigation and whether an agreement or arbitration should be considered. तो यहाँ पे क्या बताया जा रहा है, यहाँ हमें ये बताया जा रहा है कि एक केस का आउटकम कैसा होगा, पॉजिटिव होगा कि नेगेटिव, यानी आप वो केस जीत सकते हो कि नहीं जीत सकते हो, ये कैसे प्रिडिक्ट करेंगे, ये कैसे अनुमान लगाएंगे हम केस के बारे में, विथ मशीन लर्निंग। ये मशीन लर्निंग से आपकी हेल्प हो जाएगी, यानी यहाँ पे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस काम आ जाएगा। ये फर्म्स के लिए बहुत एडवांटेजेस हैं ताकि वो पहले से ही एक, एक ओवरव्यू ले सकते हैं कि शायद कि, कि हमारे केस जीतने के या केस को हारने के कितने चांसेस हैं। तो यहाँ पे हमारा पैसेज खत्म होता है और अब हमारा मेन क्वेश्चन आता है यहाँ पे, जिसमें ए पार्ट दिया हुआ है। On a basis of your understanding of the above passage, make notes in utilizing headings and subheadings. तो अब जो हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर पूरा पैसेज पढ़ा है, अब हमको क्या बनाने हैं, उसके नोट्स बनाने हैं, जिसमें क्या होनी चाहिए, हेडिंग्स एंड सब हेडिंग्स। अगर कोई सब सब हेडिंग्स भी हैं तो वो भी मेंशन आप कर सकते हो। Use recognizable, recognizable abbreviations wherever necessary, minimum 4. तो आपको एब्रीविएशंस यूज करने हैं एंड सेकेंडली रिकग्नाइजेबल एब्रीविएशंस, यानी जो रिकग्नाइज हुए हुए हैं, यानी पॉपुलरली जो यूज होते हैं, एंड कितने यूज करने हैं आपको, 4 abbreviations. And a format you consider suitable, और आपको अपना पूरा note making का फॉर्मेट यूज करना है while making your notes. Also supply an appropriate title to it, और आपको कितना टाइटल, और आपको एक टाइटल भी देना है अपने नोट्स को। बेसिकली ये जो note making का क्वेश्चन है कितने का मार्क्स का है, 5 मार्क्स का है। अब जो बी पार्ट है आपके क्वेश्चन का वो है write a summary of the passage in about 80 words, जो कि 3 मार्क्स का है। तो इन्हीं नोट्स को यूज करके अब आपको क्या लिखना है एग्जाम में, अपनी समरी लिखनी है 80 वर्ड्स में। उन्होंने आपको वर्ड लिमिट भी क्वेश्चन में दे दी और बता दिया कि 3 मार्क्स का है ये समरी का क्वेश्चन। तो बेसिकली 5 प्लस 3 टोटल 8 मार्क्स का आपका note making and summarizing का क्वेश्चन है। देखते हैं आगे कैसे हम फॉर्मेट यूज करके सॉल्व किया है हमने। अब यहाँ से हमारा मेन सोल्यूशन स्टार्ट होता है, यानी यहाँ से हमारे मेन नोट स्टार्ट होते हैं। पैसेज हमने रीड कर लिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के बारे में। अब सबसे पहले हम क्या देंगे, एक टाइटल। तो ये क्या दिया हुआ है यहाँ पे, एक टाइटल दिया हुआ है। तो टाइटल दिया है artificial intelligence not a threat. हमने दे दिया कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस जो है वो थ्रेट नहीं है, यानी कि कोई डराने वाली चीज़ नहीं है जिससे चीज़ें गलत हो जाए, ऐसा कुछ नहीं है। तो हमने सबसे पहले क्या दे दिया, नंबर 1 हमारी मेन हेडिंग दे दी हमने, और हमारी मेन हेडिंग क्या है ये, नॉट अ थ्रेट, यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे लिए थ्रेट नहीं है। और उसके अंदर स्टार्ट होती है हमारी अब सब हेडिंग्स जिसकी नंबरिंग होगी 1.1, 1.2, 1.3। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हमारे लिए थ्रेट नहीं है, उसके अंदर के सब पॉइंट्स हैं इज ऑफ हेल्प, यानी वो हमारी हेल्प करती है। Artificial intelligence makes life easier, हमारी लाइफ को ईजी बनाती है। नो प्रोफेशन डिफंक्ट, और इसमें से कोई भी प्रोफेशन डिफंक्ट नहीं होता, यानी कि इस इंटेलिजेंस को यूज करके कोई भी प्रोफेशन में डिसफंक्शन या फिर कोई गलतियां नहीं होती। तो ये थे हमारे, ये सारे हमारे क्या थे, सब हेडिंग्स थी। अब नंबर टू, नंबर टू अब क्या है हमारी ये, again second main heading start हो रही है जो कि है AI will help legal field. AI अब लीगल फील्ड में हेल्प, हेल्प करेगी। कैसे हेल्प करेगी, तो उसके अंदर जितने भी सब पॉइंट्स मेंशन है 2.1, 2.2, 2.3 एंड 2.4, वो हमने यहाँ पे लिखे हैं। तो recognisable human recognise human speech and object, तो पहली चीज क्या है, वो ह्यूमन स्पीच एंड ऑब्जेक्ट को रिकग्नाइज कर सकती है। अब यहाँ अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर हमारा पहला एब्रीविएशन यूज हुआ है नोट्स में, वो है रिकग्नाइज। ओके, फिर क्या करेगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस लीगल फील्ड में, making decisions based on data. Third करेगा ट्रांसलेट्स लैंग्वेजेस, एंड फोर्थ करेगा do research and find tasks. तो ये चार चीजें एआई हेल्प करेगी लीगल फील्ड में। तो यहाँ अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे हमारा सेकंड एब्रीविएशन यूज हुआ है जो कि है लैंग्वेजेस, जिसको शॉर्ट में हम एल एन जी एस डॉट लिखते हैं। ओके, अब इसी के नीचे आगे का आपका पूरा कंटिन्यू होगा। I was not having space तो मैंने सेकंड स्लाइड पे अपना फॉरवर्ड किया हुआ है, अपना ट्रांसफर किया हुआ है अपना नोट्स, लेकिन आपको एक ही पेज पे एक के नीचे एक के नीचे लिखना है, पूरा कंटिन्यू होगा एक पेज पे। अब इसके नीचे आएगी मेरी third sub heading, third main heading जो कि है AI can not perform high level task like.
अब थर्ड हेडिंग मैंने दी है कि एआई जो हाई लेवल टास्क होते हैं वो परफॉर्म नहीं कर सकते, और वो हाई लेवल टास्क कौन से होते हैं वो उसके अंदर सारे सब पॉइंट्स में मेंशन किए हुए हैं, जैसे writing legal briefs, advising clients, appearing in courts, sharp decision making. तो ये सारी चीजें जो हाई लेवल टास्क होते हैं वो एआई नहीं कर सकती। तो यहाँ पे हमारा थर्ड एब्रीविएशन भी यूज हुआ है जो कि है अपीयरिंग, उसको हमने शॉर्ट फॉर्म में लिखा है A P P R N G dot. Okay, फिर फोर्थ मेन हेडिंग है हमारी फंक्शंस ऑफ एआई, यानी एआई क्या-क्या काम कर सकता है। तो उसके अंदर सारे सब हेडिंग्स दिए हुए हैं जिसमें वो अपने सब काम कर सकता है, जो कि है collates data, predicts probable outcomes, tells return on investment, considering agreement और आर्बिट्रेशन। तो यहाँ अगर आप ध्यान देंगे तो यहाँ पे हमारा फोर्थ यहाँ पे मेंशन हुआ है शॉर्ट फॉर्म में एब्रीविएशन जो कि है इन्वेस्टमेंट, उसको शॉर्ट में इन्वेस्टमेंट लिखते हैं। तो यहाँ पे चौ-, चार एब्रीविएशंस हो गए, तो मिनिमम चार लिखने हैं, उससे ज्यादा भी चाहे तो आप लिख सकते हैं, लेकिन चार तो आपको लिखने हैं। ऑल्सो यहाँ पे एआई भी यूज हुआ है जो कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का शॉर्ट फॉर्म है, तो this is our fifth abbreviation. तो पांच एब्रीविएशंस हमने यूज किए हैं और ये हमारा पूरा फॉर्मेट के हिसाब से नोट्स है। अब हमारा क्या आएगा, अब हमारा आएगा की टू एब्रीविएशंस। ये भी आपको कंटिन्यूएशन में लिखना है, नोट्स खत्म होंगे और लास्ट में आपको एक बॉक्स बनाना पड़ेगा। तो आपको ऐसे बॉक्स बनाना पड़ेगा और लिखना पड़ेगा उसकी हेडिंग की टू एब्रीविएशंस, और आपको बताने पड़ेंगे कि कौन से आपने एब्रीविएशंस यूज किए हैं और उनके फुल फॉर्म्स क्या हैं। तो एब्रीविएशन क्या क्या हमने यूज किया, पहला एआई और उसका फुल फॉर्म क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। सेकेंड है रेकग, इस ये एक एब्रीविएशन और इसका फुल फॉर्म क्या है, रिकग्नाइजेस। देन थर्ड आपका एब्रीविएशन आपने यूज किया है वो है लैंग्स और इसका फुल फॉर्म है लैंग्वेजेस। देन फोर्थ आपने यूज किया है A P P R N G dot और इसका फुल फॉर्म है अपीयरिंग। एंड लास्ट एब्रीविएशन जो आपने यूज किया है वो है I N V T dot और इसका फुल फॉर्म है इन्वेस्टमेंट। तो जो भी आपने एब्रीविएशन यूज किए हैं नोट्स में वो आप मेंशन करेंगे और इसी की में आपको उनका फुल फॉर्म भी लिखना पड़ेगा, यानी कि उसका फुल फॉर्म क्या है उस वर्ड का। सो, यहाँ पे हमारे नोट्स खत्म हुए एंड बी पार्ट जो कि हमारे क्वेश्चन का था वो क्या था, हमें समरी लिखनी है। और समरी कैसे लिखेंगे, जो हमने नोट्स बनाए थे ना उन्हीं की मदद से ही हम समरी लिखेंगे। तो हमारे नोट्स कहाँ है, ये हमारे नोट्स हमने बनाए हैं, यह जिसमें हमारी चार मेन हेडिंग्स हैं, यानी वन टू थ्री एंड फोर, और इन चारों मेन हेडिंग्स के अंदर कुछ सब पॉइंट्स हमारे यहाँ गिवन हैं। हमने सब सब पॉइंट्स यहाँ नहीं मेंशन किए हैं क्योंकि पूरे पैसेज में कहीं भी ऐसा नहीं था कि किसी सब हेडिंग के अंदर भी कोई बाइफिकेशन या क्लासिफिकेशन हो रहा है जिसको मैं सब सब हेडिंग्स पॉइंट दूं। अगर आपके एग्जाम में कोई पैसेज आता है जिसमें सब सब हेडिंग्स भी आती हैं तो आप उसे मेंशन करिए।
सही नंबरिंग के साथ। तो ये हमारे नोट्स है, अब इन्हीं की मदद से हमें क्या बनाना है, हमें हमारी समरी बनानी है। समरी का हमने जैसे फॉर्मेट पढ़ा था, सबसे पहले क्या आएगा, टाइटल आएगा। तो टाइटल आप कुछ पैसेज से रिलेटेड भी दे सकते हैं या note making के वक्त आपने जो टाइटल दिया था उसी को भी सेम आप यहाँ पर लिख सकते हैं। एक लाइन छोड़ के आप अपनी समरी स्टार्ट करेंगे। समरी आपको अराउंड 50 टू 80 वर्ड्स लिखनी है, आपके क्वेश्चन में मेंशन रहेगा। तो artificial intelligence is not a threat but makes life easier, specially in the legal field. It cannot perform certain high level task like writing legal briefs, advising clients, making sharp decisions and appearing in courts, but it can collate data, aid research and decisions based on data. तो जो फर्स्ट सेकंड जितनी भी आपने मेन हेडिंग सब हेडिंग्स लिखी है उनको बस हमने सेंटेंसेस में कन्वर्ट करके यहाँ लिखा है और कुछ अपनी मर्जी से कुछ भी नया हमने यहाँ नहीं लिखा। It also aids in recognizing human speech, decision making, translates and performing research and find tasks. AI does not pose a threat to any profession, instead it aids it. तो AI किसी भी प्रोफेशन में डिफंक्ट यानी फेलियर नहीं साबित होता है, बल्कि वो एड करता है। एड्स यानी कि उस उस फील्ड में, उस प्रोफेशन में लोगों की हेल्प ही करता है। एड करना यानी कि हेल्प करना। तो एआई बेसिकली बहुत हेल्पफुल एक कॉन्सेप्ट है जो कि हम यूज करते हैं हमारी किसी भी फील्ड में। और इस ये जो हमने पैसेज पढ़ा था वो लीगल फील्ड के बारे में था। So children, with this we come to an end of this chapter. I hope आपको चैप्टर, आपको ये पूरा, अ, जो note making का और जो समराइजिंग का जो कॉन्सेप्ट है जो कि Writing Skills में आता है, आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। एंड I guess कि आपको टेंशन लेने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। एंड क्यों आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि Magnet Brains हमेशा आपके लिए, आपकी खातिरदारी के लिए वीडियोस बना बना के फ्री ऑफ कॉस्ट आपके घर पे भेजता रहेगा। लेकिन एक चीज़ जो आपको करनी है वो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। ये तो मैंने आपको पढ़ा दिया, बट then आपको इसमें कैसे काम करना है ये आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा। आप अलग-अलग क्वेश्चंस निकालिए, प्रैक्टिस करिए, उससे आपकी हैबिट बनेगी कि कैसे नोट्स बनाए जाते हैं, ताकि एग्जाम में आपको सोचना ना पड़े कि कौन सी सब हेडिंग रखूं, कैसे रखूं, कैसे फॉर्मेट रखूं। आप फटाफट फटाफट करते जाएंगे क्योंकि आपकी प्रैक्टिस की हुई रहेगी। तो आपको प्रैक्टिस स्टार्ट करनी है आज से, इनफैक्ट अभी से। ओके, तो तब तक के लिए bye bye and take care.